कैसे हो आप लोग दोस्तों, ये है एपिसोड फाइव इंटरव्यू मिस्टेक्स का। अगर आपने चारों नहीं देखे हुए तो फटाफट जाके चैनल को, चैनल पर जाके देख लो, चारों सीरीज हमने दे रखे हैं। पांचवी सीरीज जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि ये एंट्री पास है। ठीक है, मैं आपसे अगर फोन करूं तो फोन करने के बाद अगर सपोज मुझे आपसे एक बहुत अच्छी बिजनेस डील करनी है तो सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि जब फोन करूं तो आपसे बात कैसे होती है, उस हिसाब से मैं जज करता हूं कि आप इंसान कैसे हैं, राइट। वैसे ही सेम जब इंटरव्यू के लिए कंपनी कॉल करती है, खासतौर से लॉकडाउन के टाइम पे मैक्सिमम जगह पे देखा जा रहा है कि लोग टेलीफोनिक इंटरव्यू पहला प्रेफरेंस रख दिए हैं, तो हर कंपनी टेलीफोनिक लगभग लगभग कराने लगी है। अब हम लोगों को लगता है कि टेलीफोनिक मतलब कि जस्ट वो बता रही हैं कि हमें करना क्या है और कैसे कैसे प्रोसेस है। नहीं, टेलीफोनिक एक तरीके से पूरा इंटरव्यू है जो डिसाइड करता है आपकी आगे की जर्नी, और साथ ही साथ ये भी डिसाइड करता है कि एचआर आपको आगे कंपनी के अंदर सपोर्ट करेगी कि नहीं। कंपनी के अंदर मतलब सिलेक्शन के बाद नहीं, कंपनी के अंदर जो प्रोसेस होगा, मतलब जो आपका टेक्निकल राउंड होगा, कैट राउंड होगा, वहाँ कुछ नंबर्स कम मिल रहे हैं, कभी ज़्यादा मिल रहे हैं, वो सब कुछ आप मेंटेन कर सकते हो अगर आपने बहुत अच्छे तरीके से टेलीफोनिक दे लिया तो। टेलीफोनिक से क्या होगा, आपके एचआर से अच्छी बॉन्डिंग हो जाएगी, एचआर को लगेगा कि बंदा बहुत नाइस है, ठीक है, इसकी हेल्प करनी चाहिए, तो डेफिनेटली आप रिलेशन अच्छा बना सकते हैं। आप रिलेशन मतलब गलत रिलेशन मत समझना, ठीक है। और उसमें आपने अगर खराब अच्छे तरीके से बात नहीं किया तो पहले उसके माइंड में है कि इसको रिजेक्ट करवाना है, ठीक है, अभी तो मैंने कॉल कर दिया तो चलो ठीक है इसका इंटरव्यू करवाएंगे, बट किसी न किसी तरीके से देखो क्या होता है, अंदर से सभी कंपनी में मिले रहते हैं, मिले इन द सेंस कि सबकी दोस्ती एक दूसरे से रहती है, तो उनको <coughs> आपस में डिस्कस कर लेते हैं। हम भी डिस्कस करते थे यार इसको रखें कि नहीं, इसको लिया जाए कि न लिया जाए, इसको लिया जाए कि न लिया जाए। तो ये एचआर राउंड से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है टेलीफोनिक राउंड, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हो, समझते हैं क्या क्या मिस्टेक्स करते हैं टेलीफोनिक राउंड में। पहला मिस्टेक्स कि हम समझते हैं कि जहां है वही जगह सबसे बेटर जगह है, मतलब रोड पे चल रहे हैं, बाइक पे चल रहे हैं, कई लोगों को मैंने देखा है, इवन मैंने लिया है इंटरव्यू, बाइक पे चल रहे हैं, हेलमेट के अंदर मोबाइल लगा रखे, hello hello hello, yes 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 yes, ऐसे ऐसे कर रहे हैं, मतलब बड़ा ही एक तरीके से अनप्रोफेशनल। तो पहली मिस्टेक है, टेलीफोनिक इंटरव्यू अगर होने वाला है, आपको पता है कॉल आने वाला है या फिर आ गया है आपको बिना बताए, तो आप उस जगह पे खड़े हो जाइए या फिर उनसे पाँच मिनट का वक्त मांग लीजिए, give me five minutes I will call you back, ठीक है, या फिर call please call me after five minutes अगर तुम्हारे मोबाइल में बैलेंस ऊपर नीचे है तो। अब देखो कि किस जगह पे मैं जा सकता हूं जहां पे पीस हो, पीस मतलब शांति हो, जिससे कि आप आराम से उनके इंटरव्यू के क्वेश्चन को समझ सकते हो, क्या पूछना चाहते हैं, क्या वो दिमाग लगा रहे हैं, वो सारी चीजें आप समझ सकते हो। चलिए पीसफुल जगह पे आ गए। दूसरी चीज मैंने देखा हुआ है, बिना सुने आंसर देना, बक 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 अपना ही दे देना आंसर। अपना आंसर उतना ही दो जितना वो पूछे, ठीक है। जब वो पूछे इंट्रोड्यूस योरसेल्फ खूब बोलो, लेकिन जब पूछे तब। अब लोग अपना ही बहुत ज़्यादा, मतलब कुछ लोगों को ऐसा लगता है, कई के बच्चों के साथ ऐसा होता है, मेरे साथ भी हुआ था कि <laughs> मुझे कंपनी ने कॉल किया और मुझे लगता था मेरी सैलरी बड़ी ही अच्छी है और मुझे ये जॉब बहुत अच्छी लग रही है, मैं इससे ज़्यादा मुझे सैलरी क्या ऑफर होगी।
बड़ा एटीट्यूड में बात कर ली हम टेलीफोनिक में, बाद में पता चला वो हमारी गलती थी, एचआर ने माफ़ कर दिया, दैट इज़ गुड, ठीक है। तो आपको ऐसे बहुत पोलाइट होके बात करना है। हर एक एम्प्लॉई, मतलब कोई भी अगर मैं किसी को हायर करता हूँ या मैं बॉस हूँ तो मैं चाहता हूँ मेरे यहाँ पे जो भी बंदा है बहुत ही पोलाइट हो। तो पोलाइटली आपको बताना है यस मैम यस सर, उसके बाद अपना इंट्रोडक्शन देना है, वेरी वेल मैनर्स के साथ देना है इंट्रोडक्शन, ओके। उसके बाद उनको थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटीज दिखाओ। फ्लेक्सिबिलिटीज कैसे दिखाना है? लर्निंग कैपेसिटी से। आप बोलोगे सर लर्निंग कैपेसिटी मतलब, मतलब ये कि वो बोलते हैं कि आप मेरी कंपनी में ये ये काम है, एक्स वाई जेड काम है मेरी कंपनी में, सेंटर लाइन करना है, स्ट्रक्चर एनालिसिस करना है, उसके बाद स्ट्रक्चर की रिपोर्ट तैयार करना है, क्लाइंट को देना है, क्लाइंट से बात करना है, ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। अब आपने तो जो किया हुआ है या फिर आपने जो रिज्यूम दिया हुआ है उसको, उसको पता है कि आपको स्टेट प्रो नहीं आता सपोज, ठीक है, आपको स्टेट प्रो नहीं आता, आपको etabs आता है, बट उस कंपनी की जरूरत है स्टेट प्रो, तो आपको क्या बताना है? आप बोलोगे सर मुझे नहीं आता है, मैं नहीं कर सकता हूँ, नहीं, आपको बोलना क्या है, बड़े पोलाइटली बोला sir I know ETABS, so I know how to provide the loads, I know how to do the analysis and design, so I think I can learn very well, ठीक है, in five to ten days I can improve myself and otherwise अगर मुझे कोई ट्रेनिंग मिलती है तो आई कैन लर्न, ठीक है। जब आप लर्न वर्ड बोलते हो ना कि मैं सीखने के लिए इंटरेस्टेड हूँ, हर एक कंपनी का एम्प्लॉय पसंद करता है आपको, हर एक एम्प्लॉय चाहता है कि मेरे पास जो एम्प्लॉय आए वो सीखने के लिए फ्लेक्सिबल रहे। क्यों? क्योंकि कल को अगर कोई दूसरा सॉफ्टवेयर आ गया तो ये ना बोलते कि यार मुझे तो इस चीज़ के लिए हायर किया गया था, मैं नहीं करने वाला। वो नहीं पसंद करते, वो पसंद करते हैं वो बंदा हाँ सर मैं सीख के कर दूंगा, ठीक है। जैसे आप ये वर्ड बोलेंगे, बिलीव करिए पॉजिटिविटी की बौछार हो जाएगी और बहुत आराम से आपको पॉजिटिविटी के साथ आंसर मिल जाएगा इसका और आपका बेनिफिट होगा दोस्त, ठीक है। तो आपको बताना है politely yes I can do, ठीक है, थोड़ा मुझे टाइम लगेगा, मैं सीख के इसको कर सकता हूँ। और क्या इंटरव्यू, आप जो टेलीफोनिक इंटरव्यू होता है और क्या उसे मिस्टेक्स करते हो? मिस्टेक्स ये करते हो कि उनके फ्लेक्सिबल टाइम पे अपने आप को अवेलेबल कर आ, सोचते हो कि मैं अवेलेबल नहीं हो पाऊंगा। उन्होंने जो टाइम बोला हुआ है कोशिश करो उसी टाइम पर, अगर आपकी सैलरी अच्छी ज़्यादा नहीं है और इंप्रूव करना है तो उसी टाइम पर फ्लेक्सिबल होकर वहाँ तक पहुँचने की कोशिश करो। मतलब अगर उन्होंने बोला है कि सैटरडे को इंटरव्यू के लिए आना है तो आप दिमाग लगाओ कि मैं सैटरडे को कैसे भी करके छुट्टी मुझे लेना है कंपनी से और उस इंटरव्यू में ऑन टाइम पहुंचना है। तो आपको बोलना है कि yes ma'am I am ready for that day, ठीक है। कई लोग क्या बोलते हैं, no ma'am not possible in this month, can you do in next month, या फिर not possible in this week, can you do in next week. हो सकता है उनको अर्जेंट रिक्वायरमेंट हो तो, ठीक है। तो इसलिए कंपनीज को तुरंत, मतलब फर्स्ट कम जो आते हैं उन्हीं का ज़्यादा काम होता है, ये पक्का मान लो। हो सकता है कि आपके बाद बहुत अच्छा एम्प्लॉई आए, लेकिन अगर आप सेलेक्ट हो चुके हो तो वो बंदा किसी काम का नहीं। हो सकता है आपके बाद एक खराब बंदा है वो सेलेक्ट हो जाए, आप नहीं, रीज़न कि वो तैयार हो गया कि भाई इस डेट को मैं आने को तैयार हूँ। तो कंपनीज को चाहिए होता है कि उस डेट पे एम्प्लॉय तैयार करना है। एचआर को टारगेट होता है ना कि 10 तारीख को मुझे इतने एम्प्लॉय चाहिए इस, इस डोमेन में। अब वो कहाँ से लाएगी, वो आपको ही तो टेलीफोनिक से तो जज कर पा रही है ना। तो इस चीज़ को थोड़ा सा दिमाग में रखना और इसको ध्यान देना। और साथ ही साथ हाँ, एक जब आप किसी कंपनी से मतलब जुड़े हो, ठीक है, तो टेलीफोनिक में भी थोड़ी बहुत आपसे निकलवाएगी कि भाई उस कंपनी के बारे में थोड़ा सा बताओ, ठीक है। कंपनी के बारे में नहीं बताना है आपको, काम के बारे में बताना है कि मेरा ये काम है, तो आपको कंपनी के बारे में जस्ट नॉर्मल इंट्रोडक्शन देना है, डीप का कुछ भी पता है बताना नहीं है। क्यों? फिर वो टेलीफोनिक में ही आपको जज कर लेगी कि अब इसको हायर करना कोई समझदारी नहीं है, क्योंकि ये बात को ट्रांसफ़र करने वाला इंसान है। आप काम के बारे में खूब डीप में डिस्कस करो, काम को बताओ, एक्सप्रेस करो। और हाँ, एक चीज़ और, सैलरी के बारे में कभी कभी कॉल पे ही पूछ लेते हैं कई लोग, मतलब जिसका इंटरव्यू हो रहा है वही पूछ लेता है, मैम आप क्या सैलरी दोगे, ठीक है भाई ये ओवर हो रहा है, ठीक है, क्या सैलरी दोगे ये बात की बात है, ठीक है, पहले हम खुद को प्रूव करके वहां से इंटरव्यू क्रैक कर तो आए, ठीक है, नहीं होगा ठीक है, मान लो मैं आपको सैलरी उसे मैच नहीं करेगा, वो कम सैलरी देंगे, ठीक है, आपको एक, एक आपके अंदर वो तो आया ना कि मैंने क्रैक कर दिया इस इंटरव्यू को, ठीक है। तो आप ज़्यादा एटीट्यूड पे बताइए कि मैम क्या सैलरी दोगे। खासतौर से भी मैं देखा हूँ कि ढेर सारे बच्चे जो अभी जॉब में आए ही नहीं है, ठीक है। कल परसों मुझे एक बच्चे ने फ़ोन किया, ठीक है, डेफिनेटली मुझे पता था वो किसके इंटरव्यू की बात कर रहा था, बोला कि इनका इंटरव्यू, इनको आप रख लीजिए अपने कंपनी में सर, और क्या सैलरी देंगे। अरे मैं कहा यार मैं बिना देखे बिना इंटरव्यू लिए मैं कैसे डिसाइड कर लूँगा मैं सैलरी क्या दूंगा, समझ रहे हो। तो मैंने उसको सिर्फ ये बोला कि मैं बिजनेसमैन हूँ, ठीक है, तो मैं देखूंगा कि वो मेरी कंपनी में कितना वैल्यू ऐड कर पाएगा या कर पाएगी, उसके हिसाब से मैं उसको सैलरी दूंगा। सीधी सीधी बात है। अगर आप मेरे को डेढ़ लाख का बेनिफिट करके दे रहे हो तो पंद्रह हज़ार रुपये मैं आपको दे सकता हूँ। दस परसेंट एक एवरेज कंपनी देती है, दस से पाँच परसेंट तक रहता है, तो दस परसेंट एक एवरेज कंपनी देती है, लेकिन हमारे वैल्यू, हमारे जो वैल्यू ऐड हो रही है पंद्रह हज़ार की ऐड हो रही है, फिर पंद्रह हज़ार मैं आपको क्यों दूँ, ठीक है भाई, जितना लाए उतना लेकर चले गए, मेरा बेनिफिट क्या हुआ, ठीक है, ये जो चेयर है इस चेयर का क्या बेनिफिट हुआ, लाइट का क्या बेनिफिट हुआ, इंफ्रास्ट्रक्चर का क्या बेनिफिट हुआ, ये भी तो देखना पड़ेगा ना दोस्त, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है कि सैलरी के बारे में ज़्यादा एटीट्यूड में मत आइए, ठीक है। हाँ, ये हो सकता है कि आपका सैलरी बहुत अच्छा है और आपको लगता है वो कंपनी थोड़ी छोटी है, ठीक है, वो उतना सैलरी अफोर्ड नहीं कर पाएगी, अगर पता है तो तब बोलो कि आ, क्या बोलते हैं ma'am, can you tell me what's the salary range in that company, ठीक है। लेकिन तब जब उस कंपनी के बारे में पता है, पता नहीं है तो पहले चेक करो, ठीक है, टेलीफोनिक दो अच्छे से। हाँ, इसके बाद एक चीज़ के लिए आप थोड़ा सा रिक्वेस्ट फॉर्म में बोल सकते हो। कौन से फॉर्म में? सपोज आप दिल्ली में हो और जॉब है मुंबई में, तो आपको पता है कि दिल्ली से मुंबई आना बड़ा टफ है, ठीक है, तो टेलीफोनिक में एक छोटा सा रिक्वेस्ट करो कि ma'am can you give me a favour, तो बोलेंगे यस। तो आपको बताना है कि अगर पॉसिबल हो तो आपका टेक्निकल पैनल मेरे साथ वीडियो कॉल पे इंटरव्यू ले सकता है क्या, ठीक है, मैंने भी दिया हुआ है और अब बहुत ही अच्छा होता है टेक्निकल इंटरव्यू अगर आपका लैपटॉप पे, मतलब आप स्काइप वगैरह के माध्यम से कर सकते हैं तो उससे क्या होगा, क्योंकि आपका आने जाने का खर्च बचा, आपका कैलिबर तो चेक ही हो जाएगा वहाँ से वीडियो कॉलिंग पे ही कैलिबर चेंज हो आपका चेक हो जाएगा, तो वहाँ से आप इंटरव्यू क्रैक कर लेते हैं, फिर आएंगे तो एक ऑफर लेटर भी आपके पास रहेगा और आपका सिलेक्शन बहुत आसानी से जाएगा। और ये तभी पॉसिबल है जब बहुत पोलाइटली पूरा टेलीफोनिक दोगे। तो टेलीफोनिक एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। होप आपको टेलीफोनिक का इंपॉर्टेंस समझ में आया होगा। जो कॉमन मिस्टेक्स होती है मैंने आपको बता दिया, थोड़ा समराइज कर देता हूं। पहला मिस्टेक्स, रोड पे खड़े होकर इंटरव्यू नहीं देना है। दूसरा, केयरफुली सुनना है फिर बोलना है।
बिना सुने बक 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 बक। हमको कभी कभी ऐसा होता है ना कि हम लोग को कुछ सैलरी, छोटी सैलरी मिलने लगता है, बहुत कमा रहे, फेंकने लगते फेंकने लगते, फेंको मत, जब पूछे तब उसको बताओ। उसके बाद बात पोलाइटली करना है, उसके बाद सैलरी के बारे में पहले ही नहीं बोलने देना है, उसको बोलने देना है, फ्लेक्सिबल होना है। मतलब अगर उसने सैटरडे को बोला है तो कोशिश करो सैटरडे को इंटरव्यू पहुंचने के लिए कैसे भी करके, डेफिनेटली आपका टेलीफोनिक अच्छा होगा और आपका ये राउंड तो क्लियर ही हो जाएगा। चलिए, thank you so much for watching this video, hope you like this. क्या आप ये सीरीज को पसंद कर रहे हो? नीचे कमेंट करके बताओ यार, थोड़ा हौसला को उपजाई करो। Thank you so much, जय हिंद, जय Bharat. Unique civil application download नहीं किया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, बार बार बोल रहा हूँ, जाके डाउनलोड कर लो। चलिए, थैंक यू सो मच.